चाहे 2018 का चुनाव हो या 2023 का चुनाव, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी जो ज्यादा सुर्खियों में रहा है वो है गोशामहल और यहाँ के विधायक राजा सिंह जी हमारे साथ जुड़े हैं। राजा सिंह जी, ये जो सियासत चल रही है अभी गोशामहल जो है सुर्खियों में इसीलिए है क्योंकि यहाँ से aimim ने अपने कोई विधायक को जो है यहाँ से ठहराया, अपने कोई कैंडिडेट को यहाँ पर ठहराया नहीं है, इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए, मैं पहले से एक चीज पर फोकस डालने का प्रयत्न कर रहा हूं कि आज aimim ने 2018 का चुनाव जब आया था, वो समय पर भी asaduddin owaisi ने दारुसलाम में बैठकर मुसलमानों के वोट को टीआरएस के हाथों बेच दिया, जो आज की बीआरएस है। 2014 हो या 2014 से पहले के चुनाव हो, हर बार गोशामहल माइनॉरिटी के जितने भी वोट है कांग्रेस को वो बेचते थे। यानी जो पुराने शहर का जो हमारा मुस्लिम भाई है वो नादान है, जानकर भी अनजान बनता है। और ये asaduddin owaisi और akbaruddinowaisi जो ये दो डुप्लीकेट मुस्लिम हैं, उन पर विश्वास करके ये जहां उंगली बताए वहां पर ओल्ड सिटी का मुसलमान वोट डाल देता है। तो मैं हमारे पुराने शहर के एवं गोशामहल विधानसभा के माइनॉरिटी भाई बंधुओं से कहना चाहूँगा, जो आपके लिए काम करता है उनको आप वोट दे। मेरी गोशामहल विधानसभा में हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, जो भी हमारे पास आता है हम उनका काम करके देते हैं। हम ये नहीं देखते काम के समय पर कि वो किस जाति का है, किस धर्म का है। लेकिन दुर्भाग्य है कि गोशामहल विधानसभा के जितने जो माइनॉरिटी भाई है, जो 2018 में 52,000 थे और आज लगभग 75,000 वोट हो गए। यानी कईयों बोकसिंग वोट aimim ने बढ़ाया है। उनका टारगेट था कि इस बार aimim को हम खड़े करेंगे राजा सिंह के खिलाफ, लेकिन पता नहीं, मैं समझता हूँ बीआरएस पार्टी की ओर से लगभग 30-35 करोड़ रुपए उनके दारुसलाम में पहुंच गए, जो उन्होंने यहाँ के माइनॉरिटी वोट को फिर से बीआरएस को बेच दिया है। इसलिए asaduddin owaisi ने यहाँ पर aimim कैंडिडेट खड़ा नहीं किया।
सर, कांग्रेस का ये निशाना है कि जुबली हिल्स में एक सीट बढ़ाई गई है aimim की तरफ से अजहरुद्दीन के खिलाफ, लेकिन उनके विधानसभा जो पार्लियामेंट क्षेत्र है उसमें विधान ये विधानसभा गोशामहल जो लगता है यहाँ पर कोई कैंडिडेट खड़ा नहीं किया है। इसका मतलब ये है कि bjp और aimim दोनों साथ मिलकर ये काम कर रहे हैं, बीआरएस के साथ मिलकर ये एक मिलीजुली साजिश है, ये उनका कांग्रेस का आरोप है आपके खिलाफ।
देखिए, कांग्रेस का आरोप है, कांग्रेस आरोप लगाने से पहले ये थोड़ा सोच लेना और थोड़ा पिछला रिकॉर्ड कांग्रेस अपना देख लेना।
अगर कांग्रेसी इन aimim के जो जहरीले सांप है, अगर इनको दूध ना पिलाकर इतना बड़ा करते तो आज ये इतने बड़े ना होते। हर एक राज्य में जहाँ चुनाव है वहाँ जाकर दूसरे पार्टियों को ब्लैकमेल करके पैसा ना कमाते। राजेंद्र नगर हो या जुबली हिल्स हो, ऐसे कुछ कुछ क्षेत्रों में इन्होंने aimim का कैंडिडेट खड़ा किया है, जीतने के लिए नहीं, वहाँ के मुस्लिम्स वोट को डाइवर्ट करना, कांग्रेस को नुकसान पहुंचाना और बीआरएस को फायदा पहुंचाना, ये उनकी नीति रही है। भले ही आज aimim दुश्मन हो गई कांग्रेस की, लेकिन पहले तो दोस्त थी। पहले तो aimim और कांग्रेस मिलजुल कर सीटें बांट लेते थे, एक दूसरे के विधानसभा में कैंडिडेट खड़ा कर लेते थे, ये लोग बिजनेस प्लानिंग कर लेते थे और वोट बेच लेते थे। और आज ये लोग कांग्रेस को नुकसान पहुंचाने के लिए यहाँ वहाँ कैंडिडेट खड़ा कर रहे हैं। और रही bjp और aimim की बात, देखिए दूध में नमक डालोगे तो दूध फट जाएगा। ये नमक है aimim और हम दूध है। कभी भी हम दोनों का मिलन आज हो या कल हो, भविष्य में कभी भी हमारा मिलन नहीं हो सकता। और एक बात आपको मैं कहना चाहूँगा, ये aimim की नीति, कांग्रेस की सरकार रही उनके पैर पकड़ के ये लोगों ने धंधा किया, टीडीपी की सरकार आई उनके पैर पकड़ के इन्होंने धंधा किया, अब टीआरएस की सरकार आई उनके पैर पकड़ के ये लोग जहां जहां पर गवर्नमेंट लैंड है वहां पे कब्जा करना, हजारों करोड़ रुपए कमाना और सौ करोड़ के इनके मकान बना लेना। अभी ये 2000 चुनाव, ये 2023 का जो चुनाव है, आज नहीं तो कल भारतीय जनता पार्टी की सरकार Telangana में बनेगी। लेकिन ये aimim के asaduddin owaisi को कहूँगा, हमारे पैर पकड़ने का तुम्हें मौका नहीं देंगे, तुम्हें कहाँ भेजेंगे ये आने वाला समय बताएगा, क्योंकि देशद्रोहियों का समर्थन करने वालों की जगह भारतीय जनता पार्टी में नहीं रहेगी।
एक जाने माने बीसी लीडर है और आप जाने माने बीसी लीडर है, होम मिनिस्टर अमित शाह ने हाल ही में बताया कि बीसी चीफ मिनिस्टर बनाया जाएगा। एक मीटिंग में परसों की जो सभा हुई थी उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ईटल राजेंद्र जी को बीसी सीएम के तौर पर लोगों से, बीसी लीडर्स के संगठनों में ये बात कही। इसको कैसे देखते हैं आप? क्या आप मानते हैं कि उनको चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट बनाना चाहिए?
देखिए, हमारी भारतीय जनता पार्टी एक डिसिप्लिन वाली पार्टी है। कौन मुख्यमंत्री बनेगा ये भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता और विधायक दल के जितने भी जो विधायक जीतेंगे वो और सेंटर पार्टी, ये लोग डिसाइड करते हैं। हाँ, बीसी मुख्यमंत्री रहेगा, जो अमित शाह जी ने कहा है हंड्रेड परसेंट बीसी ही मुख्यमंत्री रहेगा, वो कोई दोहराए नहीं है। अब ये देखना है कि Telangana राज्य में जो चुनाव का माहौल है, हमारे बीसी भाई बंधु किस ओर जाते हैं। अगर हमारे बीसी भाई बंधु एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेटों को जिताते हैं, लगभग अगर हम सत्तर विधायक अगर जीत लेते हैं तो 200 परसेंट बीसी ही मुख्यमंत्री बनेगा। कौन बनेगा ये सेंटर के अधिकारी प्लान करेंगे।
सर, ना ही bjp अपना बीसी कार्ड खेल रही है, बट दूसरी पार्टी कांग्रेस ने भी बीसी डिक्लेरेशन किया है, बीआरएस ने भी अपना बीसी कार्ड जो है वो खेला है, तो बीसी को लेकर काफ़ी सियासत बढ़ रही है। बैकवर्ड कास्ट की अहमियत कितनी है और आप इन इन दूसरी पार्टियों का जो डिक्लेरेशन आया है इसको कैसे देखते हैं, चाहे माइनॉरिटी डिक्लेरेशन भी हो इसमें, तो इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, जितने भी लोग हैं, सिर्फ ये लोग डिक्लेरेशन कर रहे हैं वोट बैंक लेने के लिए, वोट लेने के लिए, लेकिन कोई भी बीआरएस हो या कांग्रेस हो, वो एक स्टैंड में ठहरने वाली पार्टी नहीं है। एक स्टैंड में ठहरने वाली केवल केवल एक पार्टी है, वो है भारतीय जनता पार्टी। भले ही कांग्रेसी द्वारा माइनॉरिटी के लिए कितना भी क्यों ना वो लोग स्कीम और कितना ही बजट और कितना ही क्यों ना बातें करें, और मैं समझता हूँ माइनॉरिटी का वोट कांग्रेस की ओर नहीं जाएगा, क्योंकि भारत में जिस तरह से कांग्रेस मुक्त भारत हो गई, Telangana में भी कांग्रेस खत्म हो जाएगी।
सर, चाहे कांग्रेस के चीफ रेवंत रेड्डी को आरएसएस का जो है मैन कहें या फिर आदमी कहें या फिर उन्होंने जो आरोप लगाया है aimim पे कि शेरवानी के अंदर खाकी निक्कर उन्होंने पहनी है, इस आरोप को, इस इस काउंटर को कैसे देखते हैं?
देखिए, asaduddin owaisi को मीडिया में रहने की एक आदत सी बन चुकी है। भले वो कभी कांग्रेस पे कमेंट कर दे, कभी फिलिस्तीन के ऊपर कमेंट कर दे, कभी गाजा के ऊपर, कभी हमास के ऊपर। और रेवंत रेड्डी को आरएसएस का व्यक्ति बताना, देखिए रेवंत रेड्डी भले ही एक समय पहले एबीवीपी के कार्यकर्ता थे, एक समय पहले जब उनका राजनीतिक करियर शुरू नहीं हुआ था, लेकिन शायद उनका हृदय परिवर्तन हुआ, वो टीडीपी गए, उसके बाद में कांग्रेस के आज चीफ बन के बैठे हैं। तो एक समय पहले एबीवीपी माने संघ नहीं है, एबीवीपी एक अलग से विंग था, स्टूडेंट विंग था, उसमें वो उन्होंने काम किया, ना कि उनका और आरएसएस का कोई लिंक नहीं है। और अभी वो चीफ बन के बैठे हैं, तो अभी कांग्रेस का प्रभाव इधर बढ़ रहा है, तो जिसका प्रभाव बढ़ता है owaisi साहब उस पर कमेंट करते हैं। उनका, उनका उद्देश्य यही होता है कि हमें मीडिया में फोकस होना है और हमारी स्कूलिंग चलते रहना, ये उनका घटिया प्लान है।
धन्यवाद सर हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये थे गोशामहल के विधायक और आने वाले bjp से असेंबली कैंडिडेट जो चुने गए हैं चुनाव के लिए, आने वाले चुनाव के लिए, t Raja Singh. Camera person Damodar के साथ अब्दुल बशीर, हैदराबाद।